Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plants space. आज हम बात करेंगे नस्टर्शियम plant के बारे में, जो कि सर्दियों का एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग plant है। नस्टर्शियम को सीड से ग्रो करने से लेकर फ्लावरिंग तक का सफ़र आज हम आपसे शेयर करेंगे। ये प्लांट्स हमने सीड से ही ग्रो किए हैं, जो कि लास्ट ईयर हमने अपने ही प्लांट से सीड्स कलेक्ट किए थे और वीडियो आपसे शेयर भी की थी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। तो सीड्स ग्रो करने के लिए सबसे पहले हम पॉटिंग मिक्स तैयार करते हैं, जो कि 70% गोबर की खाद यानी काउडंग है और 30% उसमें रिवर सैंड यानी कि जो नॉर्मल कंस्ट्रक्शन वाला सैंड होता है वो हमने मिक्स किया है। पॉटिंग मिक्स तैयार है और ये सीड्स हैं जो कि हमने लास्ट ईयर तैयार किए थे। इस पॉटिंग मिक्स में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। आप कोई भी सीड ग्रो कीजिए, बहुत जल्दी जर्मिनेट हो जाते हैं और इसको हम थोड़ा-थोड़ा कवर कर देते हैं। इनके सीड्स काफ़ी बड़े होते हैं, ईजीली जर्मिनेट हो जाते हैं। आपको लगभग इसमें 70 टू 80% रिजल्ट मिल ही जाता है। पर एक नेम शीट हम रख देते हैं। 3 दिन में ही आप देखिए सीड जर्मिनेट होने लगा है और ये ज़रूरी नहीं है कि हमारी तरह 3 दिन में ही जर्मिनेट हो जाएंगे सीड्स, कभी-कभी 3 से 5 दिन या 7 दिन भी लग जाते हैं, तो आप थोड़ा वेट कीजिए। तो देखिए इसमें जर्मिनेशन जो है बहुत अच्छे से हुई और प्लांट्स बनकर तैयार हो गए। जब पौधे थोड़े बड़े होने लगे तो आप उनको हल्का सा धूप में रखिए, बहुत तेज़ धूप में नहीं, सेमी शेड में रखिए, तो नहीं तो प्लांट लैगी हो जाते हैं, ज़्यादा उनकी हाइट हो जाती है और वो फिर गिर जाते हैं और मर जाते हैं, तो वो सही नहीं है। तो 7 दिन में ही अब हम इनको नया पॉट दे देंगे, क्योंकि प्लांट्स काफ़ी बड़े हो गए हैं और इनको अब धूप की सही से ज़रूरत है। तो प्लांट्स को बाहर निकालने से पहले हल्की सी नमी दे दीजिए, जिससे रूट्स टूटेंगी नहीं जब आप बाहर निकालेंगे। ये Thermo Pots हैं जो कि हमने ऑनलाइन परचेज़ किए हैं, आपसे शेयर भी किए थे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। और छोटा सा कपड़ा हम इसके अंदर लगा देते हैं, जिससे जो सॉइल है वो बाहर नहीं जा पाएगी, क्योंकि होल्स काफ़ी ज़्यादा हैं। पॉटिंग मिक्स के लिए 60% सैंडी सॉइल और 40% गोबर की खाद यानी काउडंग। आप वर्मी कंपोस्ट, कंपोस्ट, कोई भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ले सकते हैं और कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। यही फर्टिलाइज़र और यही जो soil mixture है ये इसके लिए बेस्ट है, क्योंकि nasturtium plant को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत कम देखभाल में और कम फर्टिलाइज़र में ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग दे देता है, जो कि हमारा लास्ट ईयर का एक्सपीरियंस है। तो इन प्लांट्स को बाहर निकालेंगे, जो कि किसी भी आप टूल से, हल्का सा कोई नाइफ हो आपके पास, चाकू हो, उससे बाहर निकाल सकते हैं। देखिए इसमें जो सीड था उसी में ही इसमें रूट्स बनी है और सीड अभी ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन धीरे धीरे ये सीड गल जाएगा और ये प्लांट ग्रोथ करने लगेगा। तो ये 6 इंचेस के Thermo Pots हैं जो कि लाइट वेट हैं, इन्हीं में ही हम 2 पौधे लगा देते हैं। तो लास्ट ईयर वाली वीडियोस भी आप ज़रूर चेक कीजिए, जिसमें हमने सीजनल प्लांट्स केवल 4 टू 5 इंचेस के पॉट में ग्रो किए हैं और उसमें बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है। तो ये 6 इंचेस का पॉट है, इसमें हम ये 2 प्लांट्स लगा देते हैं और यही बहुत अच्छे से ग्रोथ कर लेंगे और बहुत अच्छी फ्लावरिंग दे देंगे। आप चाहें तो इन nasturtium plants को हैंगिंग प्लांटर में लगा सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं, या बड़ा पॉट है तो आप इनको बहुत सारे प्लांट्स एक ही पॉट में लगा सकते हैं। लेकिन 12 इंचेस का पॉट इस प्लांट को नहीं दीजिए, क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो जाता है। अगर आपको उसमें बहुत सारे प्लांट्स लगाने हैं फिर तो आप 12 इंचेस का पॉट दे सकते हैं।
तो इस तरह से ये हमने इसमें लगा करके हल्का हल्का पानी दे दिया है और रूट्स इसमें सेट हो जाएंगी। तो 45 डेज़ के बाद आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है और वही दो दो प्लांट्स हमने एक पॉट में लगाए हुए हैं और अच्छे से चल रहे हैं। कोई एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र नहीं है, दूसरे प्लांट्स की तरह ही हम इसमें भी कभी-कभी लिक्विड फर्टिलाइज़र दे देते हैं जब दूसरे सीजनल प्लांट्स को देते हैं, लेकिन इसको कोई ख़ास खाद की ज़रूरत नहीं होती है। ये एक पॉट है जो कि एट इंचेस का पॉट है, इसमें चार प्लांट्स लगा दिए थे। ये मॉर्निंग ग्लोरी का ही पॉट था जिसमें हमने मॉर्निंग ग्लोरी लगाई हुई थी और कोई फर्टिलाइज़र इसमें बढ़ाया नहीं था, ऐसा का ऐसा ही ये चार पौधे इसमें लगा दिए थे। तो देखिए धीरे धीरे इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हुई और जब इसमें फूल खिलते हैं तो बहुत ही अच्छे फूल खिलते हैं और ये दो दिन तक रुक जाते हैं, दो से तीन दिन तक, और फिर ये पुराने होने लगते हैं तो उनको आप कट कर दीजिए। तो इसमें जो फूल खिलते हैं वो डिफरेंट कलर्स के भी होते हैं, लेकिन मेनली वो orange, yellow and red shade में ही होते हैं और फिर उसमें बीच में इस तरह के शेड्स होते हैं, किसी में डार्क रेड शेड होता है, किसी में लाइट रेड शेड होता है, तो वही इसमें शेड्स होते हैं, ऑरेंज, येलो और रेड, यही कलर्स आते हैं नस्टर्शियम में। बाकी इनकी जो पत्तियाँ होती हैं, एक नस्टर्शियम आता है जिनकी पत्तियाँ यानी कि लीव्स प्योर ग्रीन होती हैं और एक ये वेरीगेटेड लीव्स वाला आता है। तो हमने तो एक साथ ही सीड्स मंगवाए थे, हमें नहीं पता था ये कौन सी लीव्स वाले हैं, तो हमारे पास ये वेरीगेटेड लीव्स वाला प्लांट निकला जो कि बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आप इसको एज ऑर्नामेंटल प्लांट जैसे कि मतलब फॉलिएज प्लांट की तरह भी आप ग्रो कर सकते हैं। इनकी जो पत्तियाँ हैं वो ही इतना अच्छा लुक देती हैं गार्डन में, कलरफुल डबल शेड में है, तो इसमें फ्लावर्स भी अच्छे लगते हैं और इनकी लीव्स भी अच्छी लगती हैं। ये सीजनल प्लांट है, सीजन ख़त्म होने के बाद ये अपने आप ख़त्म हो जाता है, लगभग मार्च अप्रैल में ये ख़त्म हो जाता है जब गर्मियाँ शुरू होती हैं। तो इस तरह से इसमें फाइव पेटल्स होती हैं फ्लावर्स में और इन्हीं में ही सीड बनता है, जो कि सीड आपने शुरुआत में देखा ही है कितना बड़ा सीड होता है, जैसे कोई बेर का सीड होता है, बेर की गुठली होती है, बिल्कुल उसके जैसा ये सीड होता है। इनको कलेक्ट करना भी बहुत आसान होता है, ये सीड्स गिर भी जाते हैं तो खोते नहीं हैं, बहुत आसानी से आप इनको उठा सकते हैं। तो तीन पॉट हमने इनके तैयार किए हुए हैं और जो कि एट, एक एट इंचेस का पॉट है और दो ये सिक्स इंचेस के पॉट हैं। तो अभी इनकी शुरुआत है, इसीलिए आपको थोड़ा कम फ्लावर्स दिख रहे हैं, लेकिन दिन ब दिन इसमें फूल बढ़ते ही जाएंगे। बस आपको ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए तो इनके जो फूल सूखते जाएँ उनको कट करते रहिए, नहीं तो उनमें सीड्स बनने लगते हैं और फिर वो प्लांट की जो एनर्जी है वो सारी सीड बनाने में चली जाती है। तो देखिए दोनों जो फ्लावर हैं वो डिफरेंट हैं, इसमें रेड शेड में पतली सी लाइनिंग है, बारीक सी लाइनिंग है, उसमें रेड शेड कुछ ज़्यादा ही है। तो एक और इसमें रेड कलर भी आता है, वो बहुत प्यारा लगता है। तो आपको जो सीड्स मिले आप ज़रूर ग्रो कीजिए। और ये तो कोई भी सीड ग्रो कर लेगा क्योंकि ये अपने आप ही जर्मिनेट हो जाते हैं, बस आप इनको कैसी भी सॉइल दे देंगे तो ये जर्मिनेट हो जाते हैं। बस जो पॉटिंग मिक्स हमने सीड्स ग्रो करने के लिए आपको बताया है, अगर आपसे कोई भी सीड ग्रो करना नहीं आता है तो उस पॉटिंग मिक्स में अगर आप सीड लगा देते हैं तो वो हंड्रेड परसेंट जर्मिनेट होंगे।
बहुत से हमारे पास ये कमेंट्स आते हैं कि हमारा जो सीड हमने ग्रो किया था वो तो अभी तक निकले ही नहीं है, जर्मिनेट ही नहीं हुए हैं। तो उसका कारण केवल और केवल ओवर मॉइस्चर होता है, जब आप उसमें बहुत सारा ढेर सारा पानी दे देते हैं और उसकी नमी ख़त्म नहीं हो पाती है। ऊपरी लेयर सूख जाती है, लेकिन आपको ऐसा लगता है कि शायद ये मिट्टी सूखी हुई है और आप उसमें और पानी दे देते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप सबसे ज़्यादा जब सीड ग्रो करते हैं तो उसमें पानी का यानी कि नमी का ही सबसे ज़्यादा ध्यान रखिए। इसको धूप की ज़रूरत कम से कम तीन घंटे की होती है, क्योंकि कोई भी सीजनल प्लांट हो कम से कम तीन घंटे की धूप आप उसको ज़रूर दीजिए तो वो अच्छी फ्लावरिंग करता है। और जब इनको धूप नहीं मिलेगी सही से तो ये लैगी हो जाते हैं। जैसे कि अभी हम एक वीडियो शेयर करेंगे डायंथस प्लांट पर, तो उसमें आपको बताएंगे कि लैगी कैसे हो जाते हैं। तो ये ज़्यादा लंबे होकर नीचे की तरफ गिर जाते हैं, इसीलिए आपको इसको सनलाइट प्रॉपर देनी होगी, कम से कम तीन घंटे की। फर्टिलाइज़र आप कुछ नहीं देना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, ये बहुत अच्छा प्लांट है, बिना फर्टिलाइज़र के भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग आपको दे देता है। बस शुरू में एक बार पॉटिंग मिक्स अच्छा सा तैयार कर लीजिए, क्योंकि जब किसी प्लांट को ग्रोथ करनी है तो शुरू में तो पॉटिंग मिक्स अच्छा चाहिए ही होगा। और नमी हल्की सी ही बनाकर रखिए, क्योंकि जो इसका स्टेम होता है, इसकी जो टहनी होती हैं उसमें भी पानी होता है, तो इसीलिए बहुत हल्की नमी बनाकर रखिए। तो ये फूल सूख चुका है, इसको हम हटा देते हैं, लेकिन इसके चक्कर में एक हमारी कली यानी कि फ्लावर बड टूट गई है, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। तो देखिए इस तरह से इसमें सीड बनता है, जो कि अंदर आपको दो ग्रीन कलर की छोटी-छोटी बॉल्स दिखाई दे रही हैं, वही इसका सीड है। इसमें कुछ पत्तियां यानी कि लीव्स नीचे की तरफ से येलो भी होने लगती हैं, तो उनको आप हटाते रहिए। और अगर बहुत ज़्यादा येलो लीव्स हो रही हैं तो समझ लीजिए आपके प्लांट में बहुत ज़्यादा पानी है, इसीलिए नमी पर ध्यान दीजिए और उसमें वाटरिंग थोड़ी कम ही कीजिए। कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में पूछिए, हम जल्दी से जल्दी आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you.